हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं भोली और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। अगर आप भी रोज़ रोज़ के वही खाने से बोर हो चुके हैं और आपका भी मन कर रहा है कि कुछ अच्छा चटपटा और क्रिस्पी सा कुछ खाया जाए तो ये रेसिपी आपके लिए है। तो आज हम बनाने वाले हैं चना रोस्ट। तो अगर आप होटलों में जाते हैं इसे खाने के लिए तो बहुत सारा पैसा खर्चा करना पड़ता है और आपका ना ही मन भरेगा और ना ही पेट भरेगा। तो क्यों ना इसे आज घर पर ही बनाया जाए। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले मैंने एक कटोरी काबुली चना लिया है और इसे रात भर के लिए भिगो करके रख लिया है। अगर आपके पास समय नहीं है, आप सुबह भिगा रहे हैं तो आप पाँच से छः घंटे भी भिगा सकते हैं। और ये देखिए अच्छे से भीग चुकी है चना। तो अब हम इसे कुकर में डाल करके लगभग तीन सीटी आने तक इसे पका लेंगे। बहुत ज़्यादा ओवर cook भी नहीं करना है इसे। तो चलिए कुकर में हम चना डाल देते हैं और इसमें लगभग आधा चम्मच जितना नमक डाल देंगे। और पानी इतना ही डालना है जितना कि चना अच्छे से डूबा रहे, बस एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे हम। अब ढक्कन बंद कर देंगे और इसे तीन सीटी आने तक पका लेंगे। चार सीटी भी कर सकते हैं आप, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि तीन ही करना है। तो लीजिए चना उबल करके तैयार है। तो अब इसे हम एक छन्नी में निकाल लेंगे और थोड़ी देर ऐसे ही रहने देंगे ताकि जो भी इसमें पानी होगा वो निकल जाए। तो देखिए लगभग पाँच मिनट मैंने इसे ऐसे ही छोड़ दिया था। इसमें कोई भी पानी नहीं है। अब इसे एक बड़े बाउल में निकाल लेंगे और इसमें चार चम्मच अरारोट का पाउडर डाल देंगे। अगर आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा चावल का आटा भी डाल सकते हैं। अब एक चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर है। तो ये काली मिर्च बहुत तीखी है और मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा तीखा खाना पसंद नहीं करते हैं, तो यहाँ पर मैं और कोई भी मिर्च का यूज़ नहीं कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो बड़े बड़े रेस्टोरेंट में जो मिलती है ना, उसमें food कलर भी डला होता है। और या तो आप लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं, काश्मीरी लाल मिर्च का, उससे कलर भी आ जाता है और हल वो तीखी भी नहीं होती है। तो मैं तो इसे सिंपल ही बना रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आधा छोटा चम्मच नमक यहाँ पर फिर से डाल देंगे। तो उबालते वक्त हमने डाला था आधा चम्मच और अभी फिर से डाला है आधा चम्मच। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा या तो टेस्ट कर लीजिए नमक, उसके हिसाब से डालिए। इसे फिर से उछाल उछाल कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और नमक पानी छोड़ती है तो थोड़ी देर के लिए आप इसे रहने दीजिए ऐसे ही, ताकि नमक जब पानी छोड़ देगी ना तो इसके ऊपर जो अरारोट हमने डाला है उसकी अच्छे से कोटिंग हो जाएगी। तो लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं। अब चलिए कढ़ाई चढ़ा लिया है मैंने यहाँ पर तेल गरम होने के लिए। तो देखिए तेल में से अब धुआं निकलने लगा है, ये अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके चना डालते जाएंगे और जैसे ही हम डालेंगे तुरंत ही आप इसे चलाइए मत, थोड़ी देर के लिए रुक रुक जाइए। जो भी हमने इसके ऊपर में कोटिंग की है ना अरारोट काली मिर्च का, तो उसे सेट हो जाने दीजिए। उसके बाद आप इसे घुमा लीजिए चम्मच से और अच्छे से इसे सिकने दीजिए।
तो लगभग पाँच से छः मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही सिकने देंगे और अच्छा सा गोल्डन सा कलर आ जाए इसके ऊपर। जैसे ही डालेंगे हल्का सा आँच को आप लो टू मीडियम कर लीजिए और इसे अच्छे से क्रंची होने दीजिए। तो देखिए बहुत ही अच्छा सा कलर इसमें आ गया है और ये क्रंची हो चुकी है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो एक बैच को लगभग पाँच से छः मिनट के लिए हम तल लेंगे एक एक करके। इसी तरह से मैंने सारे चने को तल लिया है। तो अच्छा गरम तेल जब हो जाए उस टाइम हमें डालना है। तो ये देखिए बहुत ही क्रंची बनी है ये। अब तो अब आती बारी इसे सर्व करने की। तो चलिए चना चना रोस्ट हमारा तैयार है। इसके ऊपर हम आधा छोटा चम्मच चाट masala डालेंगे, कटी हुई प्याज, धनिया की पत्ती और ऊपर से टमाटर सॉस डालेंगे और इसे सर्व करेंगे। तो लीजिए तैयार है हमारी चना रोस्ट। आप भी इंजॉय कीजिए। और अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।